हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे, घर में होंगे, अपना ध्यान रखें। ठीक है, आज आपके लिए CLASS 12 HISTORY का chapter - 6, जिसका नाम है BHAKTI-SUFI TRADITIONS यानी भक्ति-सूफ़ी परम्पराएँ, इसका फोर्थ पार्ट लेके आए हैं। इससे पहले तीन पार्ट हम कर चुके हैं, उन्हें आप अच्छे से देखें और जिसने नहीं करे वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से लिंक देख करके पहले तीन पार्ट को अच्छे से करें। फिर हम चौथा पार्ट आज शुरू करते हैं। उससे पहले कहूँगा, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाएं और नोटिफिकेशन के लिए अपना बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें, ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो आए वो आपको तुरंत मिल जाए और आप उस नए वीडियो को तुरंत देखें, अच्छे से सुनें, कॉपी में नोट करें और कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ठीक है, फोर्थ पार्ट को शुरू करते हैं। मैंने कहा chapter का नाम है BHAKTI-SUFI परम्पराएँ। इसमें हमने धार्मिक विश्वासों में बदलाव और श्रद्धा ग्रंथ के बारे में पढ़ रहा था और पढ़ रहे हैं। इसमें लगभग आठवीं यानी एट्थ सेंचुरी से एटीन्थ सेंचुरी तक के बीच का टाइम पीरियड लिया गया है। ठीक है, अब तक इसमें हम कर चुके थे, हमने पढ़ा था धार्मिक विश्वासों और आचरणों की गंगा जमुनी बनावट पढ़ा था पहले। उसमें हमने पूजा प्रणालियों के बारे में और कैसे भेद था उनके और संघर्ष उनके बारे में हमने जाना था। ठीक है, हमने फिर उपासना की कविताएं पढ़ी थी जो प्रारंभिक भक्ति परंपरा, इसमें हमने तमिलनाडु के अलवार नयनार संतों के बारे में पढ़ा था, जाति के प्रति उनका क्या दृष्टिकोण था, स्त्री भक्तों के बारे में पढ़ा था, आपको याद होगा अंडाल है ना, कराईकाल अम्मैयार। तो मैंने कहा राज्यों के साथ उनके क्या संबंध थे, हमने देखा। फिर हमने देखा था कर्नाटक की वीरशैव परंपरा, जिसमें लिंगायत लोगों के बारे में हमने जाना था। लिंगायत समुदाय मैंने बासवन्ना के बारे में आपको बताया था। मैंने कहा था इस सब, इस समुदाय के लोग अपने लेफ्ट शोल्डर पे चांदी के पिटारे में एक लिंग को धारण करते हैं। ठीक है, मैंने कहा था ये शिव की पूजा मूर्ति के रूप में नहीं बल्कि लिंग के रूप में करते हैं। ओके, हमने उसके बाद उत्तरी भारत में जो धार्मिक उफान आए उनके बारे में जाना था। ओके, दुसाले के नए ताने बाने यानी इस्लामी परंपराओं के बारे में हमने जाना। शासकों और शासितों के जो धार्मिक विश्वास थे वो क्या थे, शासक जो शासन कर रहे हैं, शासित जिन पे शासन किया जा रहा है, लोक प्रचलन में इस्लाम कैसा था इसके बारे में हमने जाना था। समुदायों के नाम कैसे थे, मैंने कहा था क्षेत्र के नाम के आधार पर ताजिक वगैरह आपको बताए थे। ठीक है, सूफी मत का विकास हमने पढ़ा था, सूफी क्या होते पिछले वीडियो में सूफीज्म के बारे में पढ़ा। खानकाह मैंने कहा जहां वो सूफी रहते थे खानकाह, उसके बारे में जाना। सिलसिला मैंने कहा था चेन, ओके, हमने कहा खानकाह के बाहर क्या था। फिर हमने सातवां टॉपिक जो शुरू किया था उपमहाद्वीप में चिश्ती सिलसिला। ओके, यहाँ पर जो सबसे फेमस था चिश्ती, इसमें हम पहला पार्ट चिश्ती खानकाह में जीवन पिछले वीडियो तक कर चुके हैं।
आज हम इसका 7.2 से शुरू करेंगे, यहाँ तक का पिछले वीडियो में हो गया है। आज हम शुरू करेंगे ये, ये और ये, यानी चिश्ती उपासना, इसमें जियारत एंड कव्वाली है, फिर लैंग्वेज और कम्युनिकेशन के बारे में, और सूफी और स्टेट से उनका क्या रिलेशन था आपस में। स्टेट मतलब राज्य, राज्य मीन्स क्या होता है, दिल्ली नहीं, राज्य मीन्स जो भी वहां पर शासन कर रहा है, गवर्नेंस। ओके, तो मैंने कहा 7.2 शुरू करते हैं, चिश्ती उपासना, जियारत और कव्वाली। ओके, क्या होता है इसके बारे में जानते हैं। मैंने कहा सूफी संतों की दरगाह पर, सूफी हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, अच्छे से समझ आया था, उनकी दरगाह हमने पढ़ी थी कि दरगाह कैसे वहां पर फेमस हो गई थी। अब हम कहते हैं सूफी संतों की दरगाह पर की गई जियारत, जो जियारत की जाती थी वो सारे इस्लामी संसार में प्रसिद्ध हो गई, फेमस हो गई थी जियारत। ठीक है, कहता है पिछले 700 सालों में अलग-अलग संप्रदायों, वर्गों और समुदाय के लोग महान, पांच महान चिश्ती संतों की दरगाह पर आते हैं। फाइव फेमस, कौन है ये फाइव ग्रेट चिश्ती संत, देखते हैं। कहता है पहला नंबर जो आता है सबसे जो फेमस है शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, इनकी जो मृत्यु थी 1235 एडी यानी सीई में। ओके, इनकी दरगाह कहाँ है? अजमेर। कहाँ है अजमेर? राजस्थान। अजमेर शरीफ कहते हैं, आपने सुना होगा, कुछ आप में से गए भी होंगे। ओके, ख्वाजा गरीब नवाज कहा जाता है इनको। गरीब नवाज यानी जो गरीब को नवाज दे, यानी तार दे, यानी पार कर दे, जिनकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो, ऐसे, इस, ऐसे माने जाते हैं शेख मोइनुद्दीन चिश्ती। दूसरा मैंने कहा ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनकी डेथ भी 1235 में। कहाँ है इनकी दरगाह? न्यू दिल्ली, दिल्ली में। आपने कुतुब, कुतुब मीनार देखा है? कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे ही कुतुब मीनार की नींव किसने रखी थी? शाबाश, वेरी गुड, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी उनको को वो मानता था, उनके गुरु थे। ओके, तो कुतुबुद्दीन, कुतुब मीनार के पास ही कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह भी है। ओके, उसी के अहाते में। कहता है तीसरा नाम शेख फरीदुद्दीन गंजशकर, 1265 में पाकिस्तान के अजोधन में इनकी दरगाह है। फिर नाम आता है शेख निजामुद्दीन औलिया, 1325 में इनका डेथ हुआ था। इनकी दरगाह दिल्ली में निजामुद्दीन के नाम से फेमस है, दिल्ली में एक जगह। ओके, रेलवे स्टेशन भी है वहाँ पर, उसी के पास में निजामुद्दीन औलिया साहब की दरगाह भी है। ठीक है, कभी मौका मिले देख के आना, पता चलेगा आपको। फिर आता है शेख नसीरुद्दीन चिरागे दिल्ली, इनकी दरगाह भी दिल्ली में है, 1356 में इनकी डेथ हुई थी। ओके, ये पांच, पांच फेमस चिश्ती मैंने कहा जिनके फेमस जब से सबसे ज़्यादा प्रसिद्धि है। ओके, ये इंग्लिश में भी लिखे हुए हैं, जो बच्चे इंग्लिश में नाम नोट करना चाहें। चलें आगे, ये देखिए ये चित्र कहता है seventeenth century painting of Sheikh Nizamuddin Auliya and his disciple Amir Amir Khusro.
अमीर खुसरो साहब कौन से हैं इसमें आप पहचान सकते हैं। लेफ्ट साइड में जो आपके बने हुए हैं ये है अमीर खुसरो जी और ये है उनके गुरु निजामुद्दीन औलिया। निजामुद्दीन औलिया, निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे अमीर खुसरो। ओके, पिछले वीडियो में मैंने अमीर खुसरो के बारे में बताया भी था। तोताए हिंद कहते हैं, तूतिए हिंद भी कहा जाता है ना। हाँ जी, अमीर खुसरो। कव्वाली की रचना, गजल की रचना, है ना, कई सारी बातें इनकी बताई थी। देखिए एक इसमें आपको बताया गया मुल्क का चिराग, the lamp of the entire land. कहता है प्रत्येक सूफी दरगाह के कुछ विशिष्ट लक्षण होते थे, हर सूफी दरगाह में कुछ स्पेशलिटीज थी। तो 18वीं शताब्दी में दक्कन के दरगाह कुली खान ने, ओके, कुली खान थे दक्कन के, इन्होंने शेख नसीरुद्दीन चिरागे दिल्ली की दरगाह के बारे में, किसकी, मैंने कहा शेख नसीरुद्दीन चिरागे दिल्ली, ओके, बताया था इनके बारे में आपको मैंने। दिल्ली में इनकी दरगाह है, सबसे लास्ट वाला मैंने आपको बताया था शेख नसीरुद्दीन चिराग ए दिल्ली। ओके, तो कहता है जो ये थे आपके कुली खान दक्कन के, इन्होंने इनकी दरगाह के बारे में लिखा है। किसमें लिखा है? मुरक्का ए दहली। मुरक्का ए दहली में इन्होंने लिखा है। मुरक्का ए दहली क्या है? इसका मतलब हुआ दिल्ली की एल्बम, दिल्ली के बारे में जो इन्होंने लिखा, जब अपने दिल्ली आए उसकी यात्रा के बारे में लिखा। क्या लिखते हैं कुली खान साहब? ये कुली खान जी लिखते हैं, शेख सिर्फ दिल्ली के ही चिराग नहीं है, अपितु सारे मुल्क के चिराग हैं। चिराग मतलब लैंप, मतलब जो रोशनी दिखाता है, यानी जो पथ प्रदर्शक है, जो हमें राह दिखाता है। ठीक है, कहता है अपितु सारे मुल्क के चिराग हैं, लोगों का हुजूम यहाँ आता है, खास तौर से इतवार के रोज। इतवार को स्पेशल भीड़ होती है। दिवाली के महीने में दिल्ली की सारी आबादी दरगाह पर उमड़ आती है। कहता है दिवाली के महीने में दिल्ली की जो सारी आबादी है वो दरगाह पर दर्शन के लिए आती है। ओके, और हौज के पास तंबू गाड़ के कई दिन तक यहाँ पर रहते हैं। पुराने रोगों को ठीक करने के लिए वे यहाँ नहाते हैं, सब रोग ठीक हो जाते हैं, उनकी मान्यता है। कह रहा है हिंदू और मुसलमान एक ही भावना से आते हैं। इसी को हमने गंगा जमुनी बनावट कहा था, हमने पढ़ा था ना इस चैप्टर में गंगा जमुनी बनावट। ओके, क्या मतलब हुआ गंगा जमुनी बनावट का? यही मीन्स हुआ कि जहां पर सभी धर्मों के लोग, सभी संप्रदाय के लोग, सभी समुदाय के लोग प्यार मोहब्बत से एक साथ रहे, ऐसा देश हो मेरा। आज भी कभी जब देश में माहौल खराब होता है संप्रदाय के नाम पर, जाति के नाम पर, तो वाकई में जो लोग गंगा जमुनी बनावट को चाहते हैं उनके दिलों को ठेस पहुंचती है। ऐसा देश हमारा हो, हमने यही कल्पना की थी कि जहां पर सभी धर्मों, सभी समुदाय के लोग प्यार मोहब्बत से एक साथ खाएं, एक साथ रहें, ठीक है ना, एक साथ वो दिवाली मनाएं, एक साथ वो ईद मनाएं, एक साथ वो बैसाखी मनाएं और एक साथ वो आपका क्रिसमस मनाएं, ठीक है ना। हाँ जी, तो कहता है सभी धर्मों के लोग एक ही भावना से यहाँ आते हैं, सुबह से शाम तक लोग आते रहते हैं और पेड़ की छांव में हंसी खुशी में अपना समय बिताते हैं। तो ये किसके लिए कह रहा है मुल्क का चिराग? मैंने कहा शाबाश, नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली। ओके, दिल्ली में इनकी दरगाह है। कहते हैं ये दिल्ली के ही नहीं पूरे मुल्क के चिराग हैं। एक दरगाह देखिए, आपको मैंने पहले नंबर पे बताया था ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ये उनकी दरगाह का एक दृश्य है अजमेर शरीफ में। ओके, अजमेर दो चीज़ों के लिए प्रसिद्ध है, एक तो ये अजमेर शरीफ में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, एक ब्रह्मा जी का मंदिर। देखिए हिंद, यही मैंने कहा गंगा जमुनी बनावट। आप जाएं तो मंदिर के भी दर्शन करके आए, दरगाह के भी दर्शन करके आए। यही है हमारी गंगा जमुनी बनावट। हम हिंदू और मुसलमान सबको एक प्रेम से रहना होना चाहिए, ठीक है ना। तो कहता है अजमेर शरीफ में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह। ओके, ख्वाजा गरीब नवाज। देखिए एक और इसमें आर्टिकल दिया हुआ है, कहता है मुगल शहजादी जहां आरा की तीर्थ यात्रा। कौन थी जहां आरा? जहां आरा बादशाह शाहजहां की बेटी थी, ठीक है। रोशन आरा, जहां आरा और आलम आरा। हाँ जी, क्या कहता है ये? कहता है निम्नलिखित गद्यांश जहां आरा द्वारा रचित शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जीवनी। तो मोइनुद्दीन चिश्ती की जीवनी लिखी थी किसने? जहां आरा ने। नाम था मुनीस अल अखा। मुनीस अल अखा यानी आत्मा का विश्वस्त, इससे लिया गया है। क्या कहती हैं जहां आरा? जहां आरा मैंने कहा मुगल बादशाह शाहजहां की बेटी। ओके ओके, औरंगजेब की बहन। कहता है अल्लाह ताला की तारीफ के बाद यह फकीरा जहां आरा, कहती है अल्लाह ताला की तारीफ कर रहे हैं, उसके बाद ये जो फकीरा है मतलब जहां आरा अपने को फकीरा बता रही है, फकीर फकीरा, ठीक है, फीमेल फकीर एज लाइक फकीरा। हाँ जी, कहता है यह फकीरा जहां आरा राजधानी आगरा से अपने पिता के संग, पिता कौन? बादशाह शाहजहां। कहती राजधानी आगरा से, उस समय मुगल वंश की राजधानी मैंने कहा कहाँ थी? आगरा में। ओके, शाबाश। कहता है मुगल बादशाह के संग पाक और बेजोड़ अजमेर के लिए निकली। पाक मतलब पवित्र, अजमेर पवित्र है ना, बेजोड़ मतलब जिसके जैसा कोई दूसरा ना हो, अद्वितीय, यूनिक। ओके, कहता है बेजोड़ अजमेर के लिए निकली। मैं इस बात के लिए वायदा परस्त थी कि हर रोज और हर मुकाम पर मैं दो बार की अख्तियारी नमाज अदा करूंगी। वो कहती है मैं हर रोज दो बार की नमाज अदा करूंगी। बहुत दिन मैं रात को बाघ के चमड़े पर नहीं सोई। जो महल में उनके लिए बाघ के चमड़े बिछे होते थे, है ना, बाघ की खाल, उस पर आराम से सोते थे गद्देदार।
कहती मैं बहुत दिन तक मैं उस पर नहीं सोई, ठीक है ना, और अपने पैरों पर मुकद्दस दरगाह की तरफ नहीं फैलाए। पैर भी मैंने समेट के रखे कि आगे दरगाह है उस तरफ नहीं फैलाए, ना ही मैंने अपनी पीठ उनकी तरफ की कि पैर दूसरी तरफ कर दे उधर पीठ कर दे। दरगाह की तरफ पीठ भी नहीं की और पैर भी नहीं फैलाए। देखिए, ठीक है, मैं पेड़ के नीचे दिन गुजारती थी। वीरवार को रमजान का मुकद्दस महीने के चौथे रोज मुझे चिराग और इत्र में डूबे दरगाह की जियारत की खुशी हासिल हुई। जियारत पूजा करना, ये पिछले वीडियो में जियारत वर्ड आपको मैंने बताया था, है ना। मुझे जियारत की खुशी हासिल हुई। चूंकि दिन की रोशनी की एक छड़ी बाकी थी, अभी दिन का थोड़ी सी वो बाकी, बाकी है, अभी पूरी शाम नहीं हुई, तो मैं दरगाह के भीतर गई और अपने जर्द चेहरे को उसकी चौखट की धूल से रगड़ा। दरवाजे से मुकद्दस दरगाह तक मैं नंगे पांव वहां की जमीन को चूमती हुई गई। गुंबद के भीतर रोशनी से भरी दरगाह में मैंने मजार के चारों ओर सात फेरे लिए। आखिर में अपने हाथों से मुकद्दस दरगाह पर मैंने सबसे उम्दा इत्र छिड़का। चूंकि गुलाबी दुपट्टा जो मेरे सिर पर था मैं उतार चुकी थी, इसलिए उसे मैंने मुकद्दस मजार के ऊपर रखा। ठीक है, दरगाह में लोग आज चद्दर चढ़ाते ना जैसे, तो इन्होंने अपना दुपट्टा वहां पर चढ़ाया। ओके, समझ आया आपको? तो जहां आरा, ये जो मुगल बादशाह शाहजहां की बेटी थी, उन्होंने जीवनी लिखी है किसकी? मैंने कहा ख्वाजा गरीब नवाज, जिन्हें मोइनुद्दीन चिश्ती को कहा जाता है ना, उनकी। और जीवनी का नाम लिखा है मुनीस अल अखा। ठीक है, मुनीस अल अखा यानी आत्मा का विश्वस्त। ओके, देखिए आगे, फिर आगे देखते हैं हम क्या कह रहे हैं। मैंने कहा जो हमने पांच बताए थे आपको ग्रेट चिश्ती संत, कहते हैं इनमें सबसे अधिक पूजनीय दरगाह ख्वाजा मोइनुद्दीन की है, जिन्हें गरीब नवाज कहा जाता है। मैंने आपको समझाई दिया, एक्सप्लेन कर दिया है। कहता है the reason for the popularity of this dargah Sheikh's virtue and devotion and greatness of his spiritual successor and the patronage, patronage of a royal visitors. क्या है सबसे लोकप्रियता का कारण? शेख की सदाचारिता और धर्मनिष्ठा तथा उनके आध्यात्मिक वारिसों की महानता, उनके बाद जो उनके वारिस हो रहे हैं उनकी भी महानता, और राजसी मेहमानों द्वारा दिया गया प्रश्रय, यानी जो शाही लोग हैं वो इसको प्रश्रय दे रहे हैं, संरक्षण दे रहे हैं। ओके, हाँ जी। कहता है मोहम्मद बिन तुगलक 1324 से 1351 इनका शासनकाल था। ओके, शासनकाल 1324 से 1351। मोहम्मद बिन तुगलक पहला सुल्तान था जो इस दरगाह पर आया था। ठीक है, पहला सुल्तान कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। ओके, सबसे पहले दरगाह पर आने वाला। कहता है पर सबसे पहले जो शेख की मजार पर इमारत बनवाई, जो बिल्डिंग बनाई, जो मतलब उसके ऊपर बनाया, किसने बनाया? मालवा के सुल्तान गियासुद्दीन खिलजी ने। ओके, गियासुद्दीन खिलजी ने सबसे पहले इसके ऊपर टॉम बनाया। ओके, 15वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में। उत्तरार्ध मतलब क्या हुआ दोस्त? हाँ जी, शाबाश, बताइए। उत्तर मतलब होता है बाद का, ठीक है, उत्तर मतलब होता है बाद का, अर्ध मतलब आधा, यानी सेकंड हाफ।
ओके, मैंने कहा आधा, ये पूर्वार्ध पहले का आधा, ये उत्तरार्ध। ओके, जैसे मैंने कहा 15वीं शताब्दी, तो आप समझ में आया 1450 के बाद। चले आगे। हाँ जी, कहता है यह दरगाह दिल्ली और गुजरात को जोड़ने वाले व्यापारिक मार्ग पर थी। जो ये दरगाह है हमारी अजमेर में, ये गुजरात और दिल्ली का जो व्यापारिक मार्ग है उसको जोड़ने वाले रास्ते पर थी। तो इससे यहाँ पर क्या था, बहुत सारे यात्री आते थे, ये इसकी और इम्पोर्टेंस बढ़ जाती थी। मुगल बादशाह अकबर ने कहता है यहाँ पर 14 बार यात्रा की, 14 बार यहाँ आए और क्या उद्देश्य था उनका यहाँ आने का? नई विजय के लिए आशीर्वाद लेना, संकल्प की पूर्ति, या तो कोई उनकी मनोकामना पूरी हो तो उसकी पूर्ति के लिए, या फिर पुत्रों के जन्म पर, पुत्र के जन्म पर। ठीक है, प्रत्येक यात्रा पर बादशाह यहाँ पर क्या आते थे तो क्या करते थे, दान भी देके जाते थे। उन्होंने तीर्थ यात्राओं के लिए खाना पकाने के लिए एक विशाल देग की देग देग जिसमें खाना बनाया था, एक बहुत बड़ा बर्तन होता है, ठीक है, तो कहता है उन्होंने एक विशाल देग की यहाँ पर गिफ्ट किया। ठीक है, बड़ा सा बर्तन होता है देग। ओके, तो विशाल देग भी यहाँ पर उन्होंने गिफ्ट करी, कहते हैं, इसका भी रिकॉर्ड है। और दरगाह के अहाते में एक मस्जिद भी बनवाई। ठीक है, अकबर की राजधानी फतेहपुर सीकरी में बाबा फरीद के वंशज शेख सलीम चिश्ती, शेख सलीम चिश्ती किसके वंशज है, कह रहा है बाबा फरीद के वंशज, और शेख सलीम चिश्ती निजामुद्दीन औलिया के शिष्य भी थे। यह दरगाह चिश्तियों और मुगल राज्य के घनिष्ठ संबंधों का प्रतीक थी। देखिए, आपने फतेहपुर सीकरी देखा है? ठीक है, किसी ने देखा है फतेहपुर सीकरी? कुछ बच्चे घूम के आए होंगे। आगरा से थोड़ा सा और आगे की तरफ जाते हैं हम, ठीक है, ओके, वहाँ से राजस्थान की तरफ निकलेंगे आप, भरतपुर वाली साइड, तो आपको फतेहपुर सीकरी मिलेगा ना, फतेहपुर सीकरी। हाँ जी, तो फतेहपुर सीकरी में शेख सलीम चिश्ती की दरगाह भी है। फतेहपुर सीकरी में अकबर ने बुलंद दरवाजा भी बनाया था, अपनी राजधानी फतेहपुर सीकरी शिफ्ट की थी। शेख सलीम चिश्ती की दरगाह, ये देखिए व्हाइट वाले मार्बल से बनी हुई जो ये है, ये शेख सलीम चिश्ती की दरगाह है, ठीक है, फतेहपुर सीकरी में। तो कहता है अकबर ने बनवाई है। ओके, चले आगे। हाँ जी, और सलीम चिश्ती मैंने कहा निजामुद्दीन औलिया के शिष्य, बाबा फरीद के वंशज। हाँ जी, कहता है नाच और एक और खास बात, शेख सलीम चिश्ती के नाम पर ही अकबर ने अपने पुत्र का नाम सलीम रखा था। ठीक है, अकबर का जो पुत्र था उसका नाम सलीम, क्योंकि वो जब इस दरगाह पर गए थे इन्हीं बाबा के आशीर्वाद से उनको पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई थी, तो मैंने कहा था अपने पुत्र का नाम रखा सलीम। ओके, बचपन में उसको शेखू बाबा के नाम से भी पुकारते थे अकबर, और बाद में बड़े होके वो किस नाम से गद्दी संभाली उन्होंने? शाबाश, सलीम ने जहांगीर। ओके, जहांगीर। तो कहता है नाच और संगीत भी जियारत का हिस्सा था। आप देखते होंगे सूफी लोग जब नाच अपना म्यूजिक, सूफी म्यूजिक देखा है ना आपने, तो कहता है ये उनके जियारत यानी उनकी साधना यानी उनकी पूजा का हिस्सा था।
खासतौर से कव्वालों द्वारा प्रस्तुत रहस्यवादी गुणगान, कव्वाल जो है रहस्यवादी गुणगान जिसमें परमानंद की भावना को उभारा जा सके, बड़ा ही परमानंद मतलब परम आनंद, आनंद का भी जो आप पीक पॉइंट कह सकते हैं, कहता है, ठीक है, उसके लिए बात कर रहा है। ओके, सूफी संत जिक्र या फिर समा यानी अध्यात्म संगीत की महफिल के द्वारा ईश्वर की उपासना में विश्वास रखते थे। कैसे? जिक्र, जिक्र क्या है? ईश्वर का नाम जाप करना, मतलब जिसे कहते हैं ना जिक्र। ओके, समा क्या है? श्रवण करना। समा एक महफिल में समा सा बन जाता है ना, यहाँ पे लोग मुग्ध होकर सुनते हैं। तो कहता है सूफी संत जिक्र या फिर समा यानी आध्यात्मिक संगीत, स्पिरिचुअल म्यूजिक। ओके, आध्यात्मिक संगीत की महफिल के द्वारा ईश्वर की उपासना में विश्वास रखते थे। ठीक है, हाँ जी, कहता है, मैंने कहा जिक्र आपको बताया, ओके, समा आपको बताया, चले आगे। देखिए कव्वाली का एक दृश्य। ओके, दरगाहों में इस तरह की कव्वाली किसी ने गए हो तो देखी होगी। अब है हमारा टॉपिक भाषा और संपर्क, लैंग्वेजेस एंड कम्युनिकेशन। चिश्तियों ने स्थानीय भाषा को अपनाया जो लोकल लैंग्वेजेस थी। कहता है दिल्ली में चिश्ती सिलसिले के लोग हिंदवी में बातचीत करते थे, हिंदवी का ही रूप आज को हम हिंदी बोलते हैं। कहता है बाबा फरीद ने भी क्षेत्रीय भाषा में, जो वहाँ का रीजनल लैंग्वेज है, काव्य की रचना की, जो अपना पोएट्री लिखी वो रीजनल लैंग्वेज में लिखी, जो आज गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित है। बाबा फरीद की काव्य जो है गुरु ग्रंथ साहिब में भी संकलित है। ठीक है, चले आगे। कहता है कुछ सूफियों ने लंबी कविताएं मसनवी लिखी, जहां ईश्वर के प्रति प्रेम को मानवीय प्रेम के रूपक के द्वारा व्यक्त किया गया, प्रेम की भावना को व्यक्त किया गया है। ठीक है, तो अगर हम मानवीय प्रेम और ईश्वरीय प्रेम से तुलना करिए उसकी, मसनवी काव्य का ही एक रूप होता है। तो कहता है कुछ सूफियों ने लंबी कविताएं मसनवी लिखी, जैसे कि एक एग्जाम्पल है मलिक मोहम्मद जायसी ने जो एक प्रेम आख्यान लिखा है जिसका नाम है पद्मावत। ओके, पद्मावत में रानी पद्मिनी और चित्तौड़ के राजा रतन सिंह की प्रेम कथा के बारे में मलिक मोहम्मद जायसी ने, ये अवधी भाषा जो थी उस समय जो चलती थी, ठीक है, उसमें ये ग्रंथ लिखा है। आपने मूवी भी देखी होगी, हाल ही में एक मूवी आई थी पद्मावत, देखिए, हाँ जी, पद्मावत मूवी है ना, तो मलिक मोहम्मद जायसी का ही ग्रंथ है पद्मावत। आगे आते हैं सूफी कविता की एक और विभिन्न विधा, विधा है ये विद्या नहीं है, ओके, विधा यानी स्किल। कहता है कि रचना बीजापुर, बीजापुर कहाँ, कर्नाटक के आसपास हुई। यह दखनी, उर्दू का ही एक रूप है दखनी, में लिखी छोटी कविताएं थी। ओके, ये सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में इस क्षेत्र में बसने वाले चिश्ती संतों द्वारा रची गई थी। कब रची गई थी? सेवनटीन्थ एटीन सेंचुरी में।
ये रचनाएं संभवतः औरतों द्वारा घर का काम करते हुए, जैसे वो चक्की पीसते हुए, चरखा काटते हुए, इस समय वो गाई जाती थी। चरखनामा के नाम से आपके सामने एक ये चरखानामा गीत पे देखिए। कहता है यह गीत चरखे की चलने की धुन पर आधारित है। जैसे चरखा चल रहा है उसी तरह से आपका म्यूजिक बज रहा है। देखिए हम कोई काम कर रहे हैं उसी लय के साथ, है ना। कहता है जैसे आप रुई लेते हैं आप जिक्र ए जाली करें, जैसे आप रुई को धुनते हैं आप जिक्र ए कल्बी करें, जैसे आप धागे को फिरकी पर लपेटते हैं आप जिक्र ए आईनी करें, जिक्र पेट से छाती तक उच्चारित किया जाए, उसी धागे की तरह गले से उतारे, श्वास के धागे एक एक गिने बहन, चौबीस हजार तक गिने, सुबह शाम ऐसा करे और इस तोहफे में अपने पीर को पेश करे। इसे जो तोहफे में अपने पीर को पेश करे, गिफ्ट करे, जो आपका ये तैयार हुआ है चरखे से मटेरियल। कहता Amir Khusro and the Kaul. Amir Khusro, ठीक है, बारह सौ तिरपन से तेरह सौ पच्चीस इनका पीरियड। आप देखेंगे आपकी एनसीईआरटी में अलग लिखा हुआ है, हिंदी की अलग और इंग्लिश की बुक में अलग लिखा हुआ है। ओके, हिंदी वाली बुक में ये तेरह सौ तेईस दिया हुआ है, जबकि इंग्लिश वाली बुक में तेरह सौ पच्चीस। आप इसे तेरह सौ पच्चीस ही पढ़ें। कहता अमीर खुसरो ट्वेल्व फिफ्टी थ्री से thirteen twenty five, the great poet, musician and disciple of Sheikh Nizamuddin Auliya. Amir Khusro बहुत ही महान कवि हैं, म्यूजिशियन यानी संगीतज्ञ हैं और शेख निजामुद्दीन औलिया के डिसिपल यानी शिष्य हैं। He gave a unique form to the Chishti Sama by introducing the Kaul. Kaul एक अरबी वर्ड जिसका मीनिंग है सेइंग। कहता है इन्होंने कौल एक अरबी शब्द जिसका अर्थ है कहावत यानी सेइंग का प्रचलन किया और चिश्ती समा को एक अलग आकार दिया, एक स्पेशल फॉर्म दिया, अलग रूप दिया। Kaul was sung at the opening और क्लोजिंग ऑफ कव्वाली। कव्वाली के शुरू में और लास्ट में क्या गाया जाता था? Kaul. This was followed by Sufi poetry in Persian, Hindavi और उर्दू। ओके, ये फॉलो किया जाता है सूफी पोएट्री में जो कि फारसी, हिंदवी और उर्दू में होती थी। और कभी-कभी इन तीनों ही भाषाओं के शब्द इसमें मौजूद होते थे। कौल में हिंदवी का भी शब्द, फारसी के भी और उर्दू के। कहता है and sometimes words of these three languages were present in it. Qawwal singing at the dargah of Sheikh Nizamuddin Auliya starts his singing with Kaul. Qawwal मैंने कहा शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पर गाने वाले जो हैं वो गायन की शुरुआत कौल से ही करते हैं। सबसे पहले वो कौल गाते हैं। ओके, कहता today qawwali is performed in shrines all over the subcontinent. आज के समय में कव्वाली जो है उपमहाद्वीप की सभी दरगाहों पर गाई जाती है। ठीक है, ये देख सकते हैं आप निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पर कव्वाली का एक चित्र, मुग्ध होकर सुनते हुए लोग और मस्त होकर गाते हुए लोग। कहता है सूफी एंड स्टेट, सूफी और राज्यों के बीच में क्या संबंध। कहता है चिश्ती संप्रदाय की एक और विशेषता संयम और सादगी का जीवन। Another features of the Chishti sect was a life of moderation and simplicity with an emphasis on abstaining from power.
ओके, कहता है जिसमें सत्ता से दूर रहने पर बल, हम सत्ता में नहीं रहेंगे, राजनीति से दूर। पर राजनीति से दूर का मतलब ये नहीं कि उससे बिल्कुल अलग भाव होगा, but there was no feeling of separation from political power. The Sufis accepted unsolicited grants and donation from the political elites. क्या कहता है? सत्ताधारी विशिष्ट वर्ग अगर बिना मांगे अनुदान यानी दान यानी भेंट दे तो सूफी संत उसे स्वीकार करते थे, एक्सेप्ट कर लेते थे बिना मांगा अनुदान। ओके, सुल्तान गेव खानका a tax free land grant. सुल्तानों ने खानकाह को क्या दिया? टैक्स फ्री लैंड ग्रांट, कर मुक्त भूमि अनुदान में दी। Chishti use to accept donation in the form of money and goods. Chishti जो है डोनेशन को स्वीकार करते थे मनी और गुड्स के रूप में, धन और किसके रूप में? सामान, गुड्स, वस्तुएं। But instead of storing them, पर वो उनको स्टोर नहीं करते थे कि संभाल के अपने लिए भंडार भर दिया। They used to spend completely on food, clothes, living arrangement and rituals such as sama. इनको संजोने के बजाय खाने, कपड़े, रहने की व्यवस्था और अनुष्ठानों जैसे समा की महफिलों पर पूरी तरह खर्च कर देते थे। ओके, अपने ऐशो आराम पे खर्च नहीं करना मतलब। ओके, कहता है इससे आम लोगों का उनकी ओर झुकाव बढ़ता रहा। लोग बड़े ही उनको और ज़्यादा मानते थे कि भाई ये जितना भी इनको मिल रहा है ये सारा हमारे लिए ही तो खर्च कर रहे हैं। तो इनकी लोकप्रियता के कारण शासक भी चाहते थे, कहता due to their popularity the rulers also wanted to secure their support. शासक चाहते थे वो उनको सपोर्ट करें क्योंकि लोग उनको मानते थे। ओके, देखिए एक इसमें एग्जाम्पल दिया हुआ है, शाही भेंट अस्वीकार। कह रहा है यह उद्धरण सूफी ग्रंथ से है जो शेख निजामुद्दीन औलिया की खानकाह में 313 में घटना घटी थी। कौन कह रहा है ये? अमर हसन सिजजी। कहते हैं मेरी अच्छी किस्मत थी कि मैं उनके, किसके? निजामुद्दीन औलिया साहब के कदम चूम सका। इस समय एक स्थानीय शासक ने दो बगीचे और बहुत सी जमीन का पट्टा शेख साहब को भेजा। शेख साहब को एक वहां का जो लोकल राजा था उसने भेजा जमीन का पट्टा। ओके, कहता है साथ ही इनके रखरखाव के लिए औजार और आवश्यक वस्तुएं भी भेज दी। शासक ने साफ किया कि यह बगीचा और जमीन पर उनका हक, अपना हक कहते हैं। इस जमीन, खेत और बगीचे का मुझे क्या करना है? हमारे कोई भी आध्यात्मिक गुरु ने इस तरह का काम नहीं किया। उन्होंने कहानी सुनाई सुल्तान गियासुद्दीन, जो उस समय उलूग खान के नाम से जाने जाते थे। उलूग खान कौन? सुल्तान गियासुद्दीन। ओके, कहता है शेख फरीदुद्दीन से मिलने आए थे तो उन्होंने शेख को कुछ धनराशि और चार गांव का पट्टा दिया था। तो उन्होंने कहा धन दरवेशों के लिए था। किसके लिए? दरवेश मतलब जो सूफी है, ठीक है। तो कहता है ये धन दरवेशों के लिए था और जमीन शेख के अपने इस्तेमाल के लिए थी। तो मुस्कुराते हुए शेख अल इस्लाम फरीदुद्दीन ने क्या कहा, मुझे धन दे दो, मैं इसे दरवेशों में बांट दूंगा, दरवेश जो बाकी सूफियों में बांट दूंगा, पर जहां तक जमीन के पट्टे का सवाल है, इस जमीन का मैं क्या करूंगा भाई, उसे उन लोगों को दे दो जिन्हें इनकी कामना है, जिनको इनकी डिजायर्ड है, जो इनको चाहते हैं।
ठीक है, कह रहा है जब तुर्कों द्वारा दिल्ली, अब दिल्ली सल्तनत, मैंने पिछले वीडियो में ये भी बताया था आपको, दिल्ली सल्तनत की स्थापना तुर्कों ने की थी। तो स्थापना की गई तो सुल्तान जानते थे कि ज़्यादातर प्रजा जो है वो इस्लाम धर्म को तो मानने वाली है नहीं। अब जो उलमा कहते थे शरिया लागू करवाने को, उलमा जोर देते थे शरिया लागू करवाने को, पर सुल्तान जानते थे कि ज़्यादा प्रजा इस्लामिक नहीं है, तो उन्होंने उलमा की इस मांग को ठुकरा दिया। ठीक है, अब उलमाओं को सीधा अगर ठुकराएंगे तो वहां भी इन्होंने किसका सहारा लिया? सुल्तानों का। सुल-, सुल्तानों ने किसका सहारा लिया? सूफी संतों का, कि सूफी संतों का सहारा लिया। ठीक है, तो सूफी संतों का सपोर्ट भी लेते थे। पर यह क्या कह रहा है? Examples of conflict between sultans and Sufis also exist. ठीक है, क्या कहता है? कॉन्फ्लिक्ट्स के भी एग्जाम्पल्स मिलते हैं, मतलब इनके बीच तनाव के भी उदाहरण मिलते हैं। कैसे? कहता है both use to emphasize certain ethics to claim their power. दोनों ही अपनी सत्ता का दावा करने के लिए कुछ आचारों पर बल देते थे। ओके, कहता है जैसे such as prostration and kissing of the feet, झुककर प्रणाम और कदम को चूमना। Sufi sheikhs was addressed with his with high sounding titles, बड़े ही ऊंचे ऊंचे पद लेते थे। कभी कभी सूफी शेखों को आडंबरपूर्ण पदवी से संबोधित किया जाता था, जैसे शेख निजामुद्दीन औलिया के अनुयायी सुल्तान अल मशेख, सुल्तान अल मशेख कहते थे उन्हें। सुल्तान अल मशेख मतलब सुल्तान अमोंगस्ट शेख, शेखों में भी सुल्तान, सबसे बड़े, मतलब शेखों के भी सुल्तान, शेखों के भी राजा। ठीक है, इस तरह बड़े बड़े टाइटल भी लेते थे। कहता है ये जो कभी-कभी शेख होते थे। कुछ अन्य सूफी भी हुए हैं, जैसे कि दिल्ली सल्तनत के युग में सुहरावर्दी और मुगल युग में नक्शबंदी, जो राज्यों से जुड़े रहे, लेकिन इनके जुड़ाव के तरीके जो हैं चिश्तियों से अलग थे। ठीक है, चिश्ती मैंने कहा था दूरी रखते थे दरबार से, पर यह क्या है, कभी-कभी सूफी दरबारी पद भी स्वीकार कर लेते थे, दरबार में शामिल हो लेते थे। ओके, तो आज के लिए इतना ही वीडियो, कल हम फिर आएंगे नेक्स्ट वीडियो लेके, जल्दी ही हम आएंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। सभी को नमस्कार। घर में रहें, सुरक्षित रहें, अपना ध्यान रखें।